असलाम अलेकुम दोस्तों दोस्तों उम्मीद करते के आप सब खेरियत से होंगे दोस्तों यह शिरूबा कमपणी की एफ मॉडल में मशीन है दोस्तों आज मैं इसका आप लोगों को इसका जो प्रोग्रामिंग वर्जन होता है जैसे स्पीड कंट्रोल किस तरीके से किया जात पावर ओफ करेंगे तो थोड़ा टाइम लएगा ओफ होने में अब पावर हम दुबारा ओन करेंगे पावर ओन हो गया मशीन अपनी पोजिशन पर आ गई है और अभी हम इसका स्पीड चेक कर लेंगे स्पीड इसका 4900 पर रखा हुआ है तो अगर हमने इसका स्पीड बढ दालना अब यह कोड जो है हमारा इस पोट हमारा क्या है 20 कि Arab इस्की का बटन से और तेरा हमने कोड़ मिला लेना आए और पिर इसका बटन हम दबा लेंगे तो यसका प्रोग्रा Gore अब हम एक नमबर पर जाएंगे इदर प्लस का बटन दबा के एक नमबर पर आ गए अब हम पी से प्रोग्रामिंग ओन कर देंगे अभी यह 4900 पर सेट है अब हमने अगर बढ़ाना है इसको हम इसको ऐसे ओपर लेके जाएंगे यह 6500 इसका आखरी स्पीड होता है तो इसी त 400 पर जाके रुक जा रहा था बहले फिर जितना भी बटन दबाएं उन चास्व से आगे नहीं जाएगा दुबारा बताता हूं कि अब स्पीड कम कैसे करेंगे कम इसी तरीके से करेंगे पी का बटन हमने दबाया और पौरी माइनिस का बटन दबाया इसका जो यह सिस्टम ह अब हमने 20 13 मिलाना है जो इसका कोड है 20 13 यह 20 हो गया और यह 13 के हमने 1 लगा लिए और आगे 3 लगाना है यह हमारा पौरी मिसका अन हों गया प्रोग्राम रुम करने के बाद हम एक पे जाएंगे इह एक पे जाने के बाद पेर बटन दबायेंगे रही 65 है पैंश 002 शरम ध अगर चलाना है तो 4500 या 400 कितने स्पीड आप लाजमी खोले ताकि ऑपरेटर कोई भी बैठे तो उसका दिहाडी लग सके ठेके पर काम चल रहा है और तंखे भी चल रहा है तो फिर उसका मसले नहीं आप अपने हिसाब से जैसे भी रख सकते हैं अब यह ने 400 कर दिए 400 करने के बाद एसका बटन दवाएगा तो सेलेक्ट हो जाएगा चालीज सो अभी हम दुबारा स्पीड चेक करेंगे अब यह 4500 से स्टार्ट नहीं होगा चालीज सो पर चालीज सो पर आगे रुका हुआ अब ये जितना भी दबाले आगे नहीं बढ़ेगा और इसी तरीके से ये पीछे आएगा आगे के तरफ नहीं जाएगा तो दोस्तो ये थी शेरूबा और लाक मशीन का इस्पीड कंटरोल किस तरीके से करते हैं तो दोस्तों अमीद करते हैं मेरे वीडियो साफ लोगों को कुछ सीखने को मिला हूँ अगर कुछ सीखने को मिला है तो मेरे वीडियो को अपने दोस्तियारों के साथ लाजमी शेयर कीजेगा और अपने जो पार्टनर के साथ भी लाजमी शेयर कीजेगा एंड लोस को अला आफेश